तो देख सकते हैं आप, यहाँ पर हरी और मोटी मोटी मैंने मिर्ची लिया है। तो चलिए उनको अच्छे से वॉश कर लिया था मैंने, इसको टावल से पोंछ लेना है अच्छे से, पानी बिल्कुल ना रहे। आप चाहें तो इन्हें एक घंटे के लिए धूप में धूप में रख सकते हैं, पर धूप नहीं आ रही तो कोई बात नहीं, हम इस तरह से एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तो एक घंटे हो चुके हैं। अब इसमें थोड़ा सा पानी मुझे लग रहा कि ये हल्का सा गीले हैं, तो मैंने यहाँ तो यहाँ पर मैंने हेयर ड्रायर लिया है, जिससे मैं इसे अच्छे से सुखा लेंगे। इसे गरम गरम हवा फेंकता है तो हमारे मिर्चें बिल्कुल सूख जाएंगे। तो इस तरह से मैंने सुखा लिया है। सबसे पहले मैंने यहाँ पर फ्राई पैन लिया है। यहाँ पर मैंने पाँच चम्मच सरसों लिया है, आप चाहें तो काली वाली भी ले सकते हैं। तो इसको डाल देंगे और एक चम्मच यहाँ पर मैंने मेथी दाना, दो चम्मच यहाँ पर मैंने दो चम्मच ज़ीरा लिया है। यहाँ पर सौंफ लेंगे तीन चम्मच। जीरा ले लिया है और एक चम्मच यहाँ पर मैंने अजवाइन लिया है और आधा चम्मच काली मिर्च, करीब दस से पंद्रह काली मिर्च के दाने हैं। इनको हल्का से हम भून लेंगे। बस हल्का से हमें भूनना है, इसकी नमी बिल्कुल ख़त्म हो जाए। तो चलिए इसको हम ठंडा कर लेते हैं। ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है तो इसे हम ग्राइंडर जार में बिल्कुल इसको चलाना है, हल्का से चला के इसको निकाल लेना है। मोटा मोटा ही हमें पीसना है, महीन बिल्कुल नहीं लेना। तो इसको हम एक प्लेट में डाल लेंगे। एक चम्मच मैंने यहाँ पर कलौंजी लिया। कलौंजी इसे भूना नहीं जाता, ऐसे ही डाल देंगे। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच काला नमक, एक चम्मच रेगुलर नमक और आधा चम्मच हींग लेंगे। इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पर मैंने सरसों का तेल लिया है। अच्छे से धुआं होने तक अच्छे से हम इसे गर्म कर लेंगे। कच्चापन बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो ये गर्म हो चुका है, इसको हम बंद कर देंगे और ठंडा होने देंगे। एक चम्मच इसी से हम दो चम्मच टोटल हम तेल मिला लेंगे। हल्का गुनगुना तेल है ये, तो इसको अच्छे से हम मसाले को मिला लेंगे। अब ये मिर्ची का जो डंठल है इसे हम निकाल के हटा देंगे, जैसे मिर्ची बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है। इस तरह से हमें बिल्कुल हटा देना है। ऊपर से इस तरह कैप भी इसकी निकाल देंगे। और बीच से इस तरह से कट करना। आप चाहें तो नाइफ से भी कर सकते हैं, आप चाहें तो सुई से भी निकाल सकते हैं। इस तरह से हम मिर्ची को कट लगा लेंगे।
अलग नहीं करना, इस तरह से हमें कट लगाना है। तो हमने लगा के रख लिया है कट। ये मिर्ची का अचार बहुत टेस्टी बनके तैयार होता है, तो आप ज़रूर बनाएं। तो अच्छे से हमने मिला लिया है इसे। ये मसाले की खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमें मिर्ची के अंदर इसे फिल कर देना है। हल्का से इसे हम दबा देंगे, मसाला अच्छे से हमारा इसके अंदर सेट हो गया है। और इस तरह से फिर से मिर्ची को रख देंगे। दूसरी भी इसी तरह हम भर के तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने कांच का जार लिया है, इसे अच्छे से हमें सुखा लेना है, पानी बिल्कुल नहीं है इसमें। और इसे मैंने सुखा लिया था, तो इस तरह से हम मिर्ची को भर के रख देंगे। और जो मैंने तेल लिया था वो गरम, इसे ठंडा करके इसी तरह मिर्ची में हम डाल देंगे। तेल डालने से मिर्ची के अचार बिल्कुल ख़राब नहीं होता। आप इसे आराम से एक साल के लिए स्टोर कर सकते हैं। तो ये लीजिए हमारा मिर्ची का अचार बनके तैयार है। तो अगर मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो आप देख सकते हैं कितना सुंदर अचार बनके तैयार है।